हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड Morning, सुप्रभात सभी माताओं भाई बहनों को राम राम। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोज़ को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सभी साथी हमारे स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों, यह है तेरह अक्टूबर और दिन है शुक्रवार की सुबह का टाइम है और यहाँ पर आ गए हैं कपड़े धुलने। तो खाना हमने सुबह का बना लिया था और खाना बनाने के बाद में बर्तन भी धुल लिए थे और थोड़ा सा वीडियो का काम था तो उसका भी हमने कर लिया है। तो ये टाइम तो यह टाइम है ग्यारह बजे का और यहाँ पर हम कपड़े सुबह भिगो दिए थे क्योंकि वीडियो अब तभी हमारी थोड़ा सा काम था उसमें जो आज हमने अपलोड किया था, आप लोगों तक पहुंचाया था, तो उसमें थोड़ा सा काम था, इस वजह से वीडियो नहीं शूट कर पाए। जब ये सारे आज क्लीन करने जा रहे हैं अपना bedroom, तो सारे जब कपड़े लाए थे वहाँ से इकट्ठा किए थे तो आ, जो है कभी-कभी हो जाता है रात में नहीं हो पाई थी, तो फिर दिन में उसको अपलोड किया था, तो इस वजह से फ़ोन हमारी वीडियो अपलोड हो रही थी। तो फिर हमने रूम को खाली कर दिया था और यहाँ पर जो है कपड़े भी हमारे फूल चुके थे, यानी काफ़ी टाइम हो गया था, लगभग में इनको भिगोए हुए डेढ़ दो घंटे हो गया था। तो यहाँ पर अच्छे से ये फूल चुके थे तो इनको धुल लिया है और धुलते धुलते अब छोटा दिन होने लगा है, काफ़ी टाइम हो गया था। तो ये थोड़े से जो डेली वाले कपड़े थे तो इनको हमने एक बाल्टी में भर के रख दिया है और ये वाले भी तो एक बार के, क्योंकि जगह नहीं है छत पे इतने सारे कपड़े डालने के, डेली वाले तो सभी लोगों के आ जाते हैं, लेकिन अब ठंडी का मौसम भी है और धूप तो बहुत जल्दी चली जाती है। तो यहाँ पर देखिए धूप सारी चली गई है। तो साढ़े बारह बज गए थे हमारे कपड़े धुलते ये वाले, तो इनको हमने कहा चलो डाल देते हैं। तो ये पहले डेली वाले तो डाल गए थे एक बार और तीन चार बार लाना पड़ा था हमको, क्योंकि एक ही बाल्टी में बस दो ही तीन कपड़े आने वाले थे। तो इसमें ये इस बार जो है यही दो आए थे एक बाल्टी में, और पहले जो है एक बाल्टी और डाल गए थे। तो दोबारा देखिए तीन चार बार आए थे। तो यहाँ पर सारे कपड़े कहीं पर डंडे रख के डाला है, तो कहीं पर जो है चारपाई भी रख दिया है। और इधर जो है पहले हम उधर दीवार की तरफ ये लगाते थे तो उधर कपड़े डालते थे, लेकिन इस बार जो है छप्पर की तरफ कर दिया है ताकि इधर हल्की सी धूप लगे, क्योंकि धूप सारी जा चुकी है। और
तो सुबह से जो है कपड़े धुलते यानी ग्यारह बजे से लग गए थे।
और जो है डेढ़ बज गया है, अभी चलते हैं नीचे क्योंकि बाबू को लेने गए हैं अंकित अब छुट्टी होने वाली होगी, डेढ़ बजे होगी और अभी आए नहीं हैं तो हमको डेढ़ बज गया है, ग्यारह बजे से कपड़े धुलते धुलते। और जो है सुबह लगे थे खाना और बर्तन करने के बाद में फिर हमने सोचा चलो थोड़ा सा नई वीडियो का काम भी रह गया था तो उसको भी हमने कहा चलो कर ही देते हैं तो बज गया था ग्यारह ग्यारह बजे से लग गए थे तो डेढ़ बज गया है। और अब चलते हैं कमरे की cleaning करते हैं।
कपड़े डालने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था क्योंकि इधर से उधर डालना, उधर से उधर डालना, उसके बाद में ये देखिए आप लोगों से बातें ही कर रहे थे, तब तक जो है बाबू आ गए थे स्कूल से। तो इनको हम बता रहे हैं नीचे रहो, हम आ रहे हैं, बस कपड़े डाल दिया है हमने, लेकिन ये छत पे आ गए हैं। और उसके बाद में नीचे आ गए हैं तो यहाँ पर जो है बाबू के कपड़े वगैरह निकाले थे और उसके बाद में जो थोड़ी बहुत सामान है इधर उधर रख देते हैं और फिर साफ़ कर देते हैं। तो दोस्तों, जो दोस्त हमारे नए हैं तो ये है हमारा bedroom. तो यहाँ के सारे कपड़े हमने निकाल दिए हैं और सबसे ज़्यादा यहाँ डस्ट आती है। ये जो है हमारी छत जो है ये उसकी ईंटों की पड़ी हुई है तो इससे जो है बालू बहुत ज़्यादा निकलती है। तो आ, मतलब अपने मन से भी गिरा करती है और जैसे जब जाला वगैरह झाड़ो तो और ज़्यादा निकलती है, बहुत ज़्यादा गिरती है। तो ये बेड पे हमारी जो है देखिए कितनी ज़्यादा दिख रही है। तो ये पहले हमने ऊपर ऊपर ही साफ़ किया है ताकि ये बाद में साफ़ करेंगे अलमारी वगैरह, नहीं तो यहाँ की फिर से धूल जम जाएगी। तो सबसे पहले ऊपर ही जाला वगैरह झाड़ देंगे और इधर के सामान जो यानी कि थोड़े में हमारा छोटा सा ये रूम है और कुछ दोस्तों को नहीं मालूम होगा तो बता दे रहे हैं, जो पुराने दोस्त हमारे हैं उन्हें मालूम होगा। तो इधर जो है टाड़ है ये तो ये हमारे अकेले बस की है नहीं क्योंकि इसकी सारी सामान नीचे उतारना फिर रखना, तो जब ये होंगे तभी हम इसको साफ़ करेंगे। तो वो फ़िलहाल हमने नहीं साफ़ किया है और बाकी का क्लीन कर देंगे। तो आज करेंगे यहाँ की deep cleaning. पुताई नहीं हो पाएगी दोस्तों, पुताई दीपावली तक जब इनको टाइम मिलेगा तभी करवाएंगे, क्योंकि एक दिन में जब ज़्यादा मतलब सारी चीज़ें एक बहुत ज़्यादा रखी होती, गली नहीं होती है कहीं पर, तो ज़्यादा टाइम लग जाता, तो बहुत ज़्यादा धूल निकल रही थी। और तो ये बाबू इनके कपड़े हमने चेंज कर दिया था, ये भी यहाँ आ गए हैं। और ये पंखे को हमने जो है खोल के नहीं साफ़ किया, ऊपर ऊपर साफ़ कर दिया। ये भी गंदा काफ़ी हो गया है, ये दो ही दिन में गंदे हो जाते हैं, इतनी ज़्यादा धूल ही डस्ट आती है। लेकिन इसको अंदर से क्योंकि हम एक जो बाहर रखा है उसको साफ़ कर रहे थे तो वो हमसे इसकी रबड़ जो है पतली वाली तो वो टूट गई थी, तो हमने कहा इसको नहीं साफ़ करेंगे, ये आएंगे तो इनसे खुलवाएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा इसमें भी डस्ट जम गई है। तो यहाँ पर जो है इसको हमने ये बेड जो है पहले इसकी धूल झाड़ दिया था, उसके बाद में इसको गीले कपड़े से साफ़ कर दिया है। और यहाँ पर आ गए हैं अलमारी को साफ़ करने अपनी अलमीरा को, क्योंकि सबसे ज़्यादा तो ये धुआँ की वजह से अंदर ये हैं रूम में, लेकिन फिर भी यहाँ का धुआँ का असर रहता है। सारी चीज़ें जो भी रख दोगी तो वो आपकी हल्का धुएँ के धुएँ के कलर की हो जाती हैं, कोई भी चीज़ रखो तो इस वजह से ज़्यादा अच्छे से कुछ कर भी नहीं पाते हैं। तो यही बस पतली पतली गली बचती है हमारे रूम में। और इधर जो ये आटा की टंकी रखी हुई है तो इसको जो है इसमें आटा ख़त्म होने वाला है, थोड़ा सा था तो इसको हटा के हमने कहा चलो ख़त्म होने ही वाला है तो साफ़ कर देते हैं। अगर ज़्यादा भरी होती तो फिर नहीं उठाते क्योंकि उठती ही नहीं। और यहाँ पर पोछा लगाने वाला है, लेकिन यहाँ लगाएंगे नहीं, क्योंकि यहाँ भी हल्की हल्की दीमक आने लगी, कहीं कहीं लाइनें बन रही, तो जहाँ जहाँ लाइनें दिखती है वहाँ हम वहाँ जो है फिनाइल लगा देते हैं, क्योंकि हर जगह नमक नहीं लगाया जा सकता है। तो इधर हमने साफ़ कर दिया था, इधर बेड की तरफ का सारा साफ़ हो गया है। और उसके बाद में इधर की अलमारी वगैरह साफ़ कर देंगे, वो भी हमने साफ़ कर दिया था। तो काफ़ी टाइम लगा था उनको साफ़ करने में, तो उधर का थोड़ा सा वीडियो जो है साफ़ नहीं दिख रहा था, तो फिर हमने काट दिया है। और यहाँ पर जो है बेड के नीचे जहाँ तक जो है मिली थी हमको झाड़ू से, और उसके बाद में ये इस वाली झाड़ू से जहाँ तक मिला था तो वहाँ तक साफ़ कर लिया। बाकी आ, पीछे तक दीवार की तरफ तक नहीं पहुँचा है, क्योंकि वहाँ तक इतने लंबे झाड़ू नहीं थे तो नहीं पहुँच रहा था। तो अंदर जो है हमने साफ़ कर दिया है, सिर्फ पोंछा लगाना रह गया है और टाँड़ हमारी रह गया है, रह गई है, तो उसको जो है अब अकेले वो बनती नहीं, नहीं तो फिर चाहे जितना टाइम होता, वैसे भी पूरा दिन इसी में लग गया था, लेकिन जो है अकेले बनती नहीं तो फिर नहीं साफ़ किया है। और अब चलते हैं जो है लगाएंगे पोछा, और पोछा लगाने के बाद में कपड़े देखेंगे जो सूखे होंगे उनको लेकर के आएंगे, और नहीं तो जहाँ पर धूप होगी तो थोड़ा सा जो डालने वाले होंगे तो उनको जो है धूप में डाल देंगे, बाकी जो है नहीं सूखेंगे तो कल डाल देंगे। तो यहाँ पर आ गए हैं, सबसे पहले जो है दरवाजे ये साफ़ कर देते हैं। तो दोस्तों आप लोग हमारा वीडियो देखने के लिए इतना टाइम निकालते हैं, उसके लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया।
तो दरवाजे साफ़ हो गए थे और इस पे जो है गद्दे में जो है दोस्तों हमने पन्नी लगा रखी है, ये जो दिख रही है। इसके नीचे पहले जो है हमने साड़ी चढ़ाया था, उसके ऊपर से जो है ये पन्नी चढ़ा लिया था, क्योंकि जब बाबू छोटा था तो दीदी लोग कह रही थी पन्नी चढ़ा लेना, क्योंकि बच्चे हैं कभी-कभी जो है जब वो थोड़ा घुटनों के बल यानी खिसकने लगते हैं तो वो कभी-कभी ऐसा तो है ही नहीं, क्योंकि बच्चे हैं उनको चाहे जैसे रखो तो कभी-कभी वो टॉयलेट कर ही देते हैं। तो फिर हमने, हमको सही लगा और हमने चढ़ा भी लिया था। और हमने कभी उनको पेम्पर्स नहीं पहनाया है, ना ही तो रात में इतनी ठंडी हो गई जब छोटे थे, कभी भी नहीं। इनको बार-बार हम सोते नहीं थे, यानी सभी लोगों के साथ अक्सर ऐसा ही होता जब बच्चे छोटे होते हैं तो इनको जो है टॉयलेट बार-बार कराना, क्योंकि बच्चे जब छोटे होते हैं तो दूध पीते हैं तो वो ज़्यादा टॉयलेट करते हैं, तो इस वजह से तो इनको यहीं पर हम एक जैसे कि हमारे यहाँ चारा डालने वाले तसला हैं बड़े-बड़े, उनको रख लेते थे, तो यहीं पर रख लेते थे, तो रात में उठ के हमको नहीं जाना पड़ता था, तो यहीं पर जो है उनको करा लेते थे। और यहाँ पर आ गए हैं हम, ये चादर हमारी जो है सूख चुकी थी, यानी चादर हमारी एक ही है, तो इस वजह से इसको यानी देखना पड़ता है कि सूख जाए थोड़ा जल्दी। नहीं, इसको दो तीन बार जो है धूप में उल्टाया पलटाया था तो ये सूख गई थी, तो इसको लगा दिया है। बाकी जो है दरी इसके ऊपर डालेंगे, क्योंकि उन पे कवर चढ़ा के कल डालेंगे।
दोस्तों रूम तो हमारा क्लीन हो चुका है, अभी दिखाती हूँ बैक कैमरे से। और बहुत टाइम लग गया है इसको, क्योंकि जब यानी जब जगह जगह सामान रखी होती है तो उसी जगह से हटाकर और साफ़ करना, फिर जमाना चीज़ चीज़ें रखना, यानी कि तो काफ़ी टाइम लग जाता है। तो चार बजने वाला है, इतना टाइम हो गया है, लेकिन चादर हमारी सूख गई थी तो उसको लेकर के उसको भी लगा दिया है। तो दिखाती हूँ अभी बैक कैमरे से।
तो इधर जो है हमारा किचन का सामान रखा हुआ है, क्योंकि बारिश में किचन हमारी आप लोगों ने देखा ही बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती। इधर ये बड़ी वाली गेहूं की टंकी रखी हुई है और ये आटे की टंकी है। इधर हमारा बेड है और पीछे जो है जब बस इतनी इतना ही बड़ा है तो सारी चीज़ें यानी जो जिन्होंने हमारा मतलब होम टूर नहीं देखा है उनको जो है यानी बता दे रहे हैं। तो यहाँ थोड़ी सी जगह होने के कारण ये तरी ऊपर जो है ऊपर नीचे सारी चीज़ें हमने रख दिया है, ताकि चीज़ें भी आ जाएं जो हमारी डेली यूज़ वाली नहीं हैं।
और हमारे घर में जो है दो ही रूम है, ये ऊपर वाला और इसके ऊपर एक बना हुआ है जो आप लोग कहते हो दिखाने के लिए, तो उसको भी दिखाएंगे। और ये यहाँ पर नीचे हमारा है और एक बरामदा है और जो कच्चा वाला स्टोर रूम है तो वो कच्चा है, वहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें रखी हुई हैं, तो वहाँ भी बहुत सफाई करने वाला आ गया है, क्योंकि अगर एक जगह लग जाओ तो दूसरी जगह की हालत ख़राब हो जाती है। उसके बाद में आ गए हैं यहाँ पर खाना बनाने, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है। और तो जो है, और हमको लगता है हमने देखा था, याद नहीं रहा, तो हमने सोचा बता देते हैं। जो है हमारे पिल्लो कवर तभी हमने नहीं चढ़ाए थे क्योंकि उनको सिलना पड़ता, तो इस वजह से नहीं रखे थे। तो हमने सोचा अब याद आ गया, तो हमने कहा चलो बता देते हैं, नहीं तो शायद कुछ दोस्त हमारे कमेंट ही करते कि आप तकिया नहीं रखती हैं क्या, तो फिर वही हमको याद आ गया तो बता दिया। और यहाँ पर आ गए हैं खाना बनाने, तो काफ़ी टाइम हो गया, तो आलू प्याज की सब्ज़ी बनाया है और साथ में बना रहे हैं रोटी। तो खाना बन जाए क्योंकि सारा दिन आज हमको cleaning करने में हो गया, फिर भी पुताई और टाण हमारा रह ही गया था। और खाना बनाने के बाद में बाबू का होमवर्क कराया, उनको पढ़ाया, और अभी उनकी तबीयत थोड़ा सा ठीक नहीं है तो अपने मन से तो बिल्कुल वैसे भी नहीं करते थे, अब तो बिल्कुल नहीं करते हैं। और मजबूरी है उनको बैठ के कराना पड़ता, पढ़ाना वैसे होता है तो पढ़ा देते हैं, काम अपने हाथ से कर लेते थे कभी-कभी, कभी-कभी नहीं करते तो टाइम देना पड़ता है। लेकिन अब जो है जब से तबीयत नहीं ठीक है तो उनको बैठ के कराना पड़ता है, घंटों लग जाता है मनाते धनाते। उसके बाद में आ गए हैं यहाँ पर, काफ़ी टाइम हो गया था, चूल्हा भी हमारा सूख गया था, यानी ठंडा हो गया था। और तो यहाँ पर मिट्टी लगाने वाले थे लेकिन लेके आए हैं और इसको पहले खोदना चाह रहे थे, लेकिन काफ़ी अभी भी हमको बिल्कुल टाइम नहीं है, तो हमने कहा चलो जैसे चल रहा है बस चलने देते हैं, क्योंकि अब सूख जाए तो नया चूल्हा रख लेंगे जब टाइम मिलेगा, क्योंकि अब बंद तो गए ही हैं, बस रखना ही है। तो फिर यहाँ पर जो है लगा दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर गड्ढे हो गए थे। यहाँ पहले ही हमने देखा था कि अगर ये छूट जाए, फूल फूल गया होगा तो छूट जाएगा, तो ये फूला था, लेकिन फिर हमने ऐसे ही चिपका दिया। इसमें मिट्टी देखिए पपड़े टाइप में निकल रहा है, तो फिर ऐसे ही हमने लगा दिया। और ये चूल्हा भी हल्का हल्का है, लेकिन फिर इसमें हमने नहीं लगाया। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, आशा करती हूँ आप सभी दोस्तों को बहुत पसंद आया होगा। और वीडियो ज़रा सा भी पसंद आ गया हो तो प्लीज़ एक लाइक सभी दोस्तों से निवेदन है, जिन्होंने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें, और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट भी कर लें, और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें दोस्तों। पहले तो नहीं कहते थे लेकिन अब कहते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा मुश्किल से वीडियो बना पाते हैं।
तो कहते हैं कि आप सभी लोग अगर मदद करेंगे तो क्योंकि अकेले कुछ नहीं होने वाला है और मेहनत चाहे जितनी करें। तो वैसे भी आशा करते हैं आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। और रूम हमारा क्लीन हो चुका है, अब धीरे धीरे जो है बाहर के काम होंगे। वैसे भी साफ़ सफाई और मिट्टी के काम तो चल ही रहे हैं दीपावली के लिए, लेकिन अब उसके साथ साथ जो है पुताई भी करना है। और देखो यदि हो पाएगा वैसे तो तो जहाँ तक हो सकेगा तो यानी नवरात्र तक करेंगे। साफ़ तो है ही जहाँ पर ज़्यादा वैसा दिखेगा तो पुताई कर देंगे, बाकी तो लिपाई वगैरह तो होती ही रहेगी। और फिर जो है अच्छे से दीपा नवरात्रि के बाद दीपावली के लिए पुताई करेंगे, क्योंकि अब इनको टाइम नहीं अकेले हमको पुताई करना। देखो जैसा हो पाएगा तो करेंगे। तो अब कर लेते हैं, रह गया चौकी की पुताई तो इसको भी कर लेते हैं। और मिट्टी लगाने वाला तो ज़्यादा था, लेकिन हमने लगाया नहीं क्योंकि थक भी बहुत ज़्यादा गए थे, सारा दिन लगे रहो, तीन बजे उठे थे और तीन बजे से करते करते पूरा फिर से ग्यारह बज गया था रात के, क्योंकि थोड़ी सी अगर सोचो कि थोड़ी वीडियो एडिट कर देते हैं तो थोड़ा रह जाएगा काम तो सुबह हो जाएगा, नहीं तो फिर से सुबह खाने की जल्दी और सारे काम हो जाते हैं। तो रात के सुबह तीन बजे उठे थे और रात के ग्यारह बज गए थे, तब जा कर के हमारे काम हुए थे। और बिल्कुल दिन में ये नहीं कि हाथ बंद हो, बिल्कुल नहीं बंद रहता है। तो पुताई भी हो चुकी है। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? आशा करती हूँ सभी दोस्तों को पसंद आया होगा। और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जाते जाते एक लाइक ज़रूर कर देना। और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे न्यू आए हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए।